हेलो नमस्कार दोस्तों, अभी भी मिली मौसम की ताजा जानकारी के मुताबिक मध्य प्रदेश के इन जिलों में भारी मौसम में बदलाव और कई इलाकों पर दोस्तों अगले 24 से 48 घंटों के दौरान चक्रवात के असर और साथ में दोस्तों बताया जा रहा है कि कई जगहों पर पश्चिम विक्षोभ का जो है असर देखने को मिल सकता है और मध्य प्रदेश के कई हिस्सों में वेदर सिस्टम में भारी बदलाव भी देखने को मिलने वाला है। तो अगर आप मध्य प्रदेश में कहीं पर भी रहते हैं तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखेगा। एक एक करके आपको मध्य प्रदेश के सभी जिलों की मौसम की जानकारी बताऊंगा, चाहे भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, खजुराहो, नौगांव, रायसेन, दतिया को मिलाकर जबलपुर के साथ सभी हिस्सों की मौसम की जानकारी जो है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो अगर आप मध्य प्रदेश में कहीं पर भी रहते हैं तो इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, इस चैनल को लाल वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में घंटे के आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए और हमें कमेंट करके बताइए कि आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं, यानी कि आप मध्य प्रदेश में कहां पर रहते हैं, कमेंट करके जरूर बताइए। तो दोस्तों अभी अभी मिली ताजा जानकारी के मुताबिक मध्य प्रदेश में जो है फिर छाएंगे बादल, दो दिन के बाद बारिश की संभावना, इन राज्यों में भी वर्षा और बर्फबारी। वेदर सिस्टम के चलते दोस्तों मध्य प्रदेश मौसम में जो है एक बार फिर से बदलाव देखने को मिल रहा है। पिछले 24 घंटों में सबसे कम न्यूनतम तापमान 8 डिग्री सेल्सियस नौगांव में दर्ज किया गया है। वहीं सतना जिले में कहीं कहीं पर भारी बारिश हुई है। एमपी मौसम विभाग ने दोस्तों बताया जा रहा है कि आज कई जगहों पर मौसम शुष्क रहने की संभावना है। तो वहीं दोस्तों 14 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने के आसार है। बताया जा रहा है कि दोस्तों जो है अगले चौबीस घंटों के दौरान एक नया पश्चिमी विक्षोभ बनने के चलते बारिश के आसार है और मध्य प्रदेश के कई जिलों में जो है बारिश हो सकती है। मध्य प्रदेश मौसम विभाग के मुताबिक बताया जा रहा है कि अगले 24 घंटों के दौरान एक तीव्र आवृत्ति वाले पश्चिम विक्षोभ के उत्तर भारत में प्रवेश करने के चलते पूरे के पूरे प्रदेश में मौसम बिगड़ सकता है और वर्तमान में दक्षिण पश्चिमी राजस्थान पर बना प्रेरित चक्रवात बढ़कर दक्षिण गुजरात पर सक्रिय हो गया है, जिसके प्रभाव से हवाओं का रुख बदलकर उत्तरी एवं उत्तर पूर्वी हो गया है और वातावरण में नमी आने लगी है और बताया जा रहा है कि ठंडी हवाएं चलने के कारण दिन के तापमान में कुछ गिरावट दर्ज हो सकती है। पश्चिम विक्षोभ के उत्तर भारत के हिमाचल और साथ में दोस्तों हिमालय क्षेत्र में प्रवेश करने की संभावना है। और वहीं दोस्तों मौसम विभाग की माने तो देश के कई हिस्सों में मौसम बदल रहा है, जिसमें हम बात कर रहे हैं मध्य प्रदेश की। मौसम विभाग केंद्रों के मुताबिक आंकड़ों की बात की जाए तो मध्य प्रदेश में न्यूनतम तापमान 10 डिग्री के आसपास बना हुआ है। नौगांव में 7.8 डिग्री सेल्सियस, खजुराहो में 8.8 डिग्री सेल्सियस, ग्वालियर में 9 डिग्री सेल्सियस, रायसेन में 9.4 डिग्री सेल्सियस, दतिया में 9.6 डिग्री सेल्सियस। वहीं दोस्तों मध्य प्रदेश के बड़े शहरों की बात की जाए तो भोपाल में अधिकतम तापमान 27.7 डिग्री सेल्सियस और 13 डिग्री सेल्सियस न्यूनतम तापमान रिकॉर्ड किया गया है। इंदौर में 26.6 अधिकतम रहा। वही दोस्तों न्यूनतम की बात की जाए तो इंदौर में 13.1 डिग्री सेल्सियस न्यूनतम तापमान जो है रिकॉर्ड किया गया है। वही दोस्तों ग्वालियर में सत्ताईस डिग्री सेल्सियस अधिकतम और 9 डिग्री सेल्सियस न्यूनतम तापमान रहा। जबलपुर में 25.8 डिग्री सेल्सियस अधिकतम जबकि 13 डिग्री सेल्सियस न्यूनतम तापमान रिकॉर्ड किया गया। मौसम विभाग के मुताबिक दोस्तों बताया जा रहा है कि मध्य प्रदेश में जो है मौसम का मिजाज फिर से बदलने वाला है और बादल छाए रहने के साथ साथ ठंड से राहत मिलेगी। वही न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी से लोगों को राहत मिलेगी। बताया जा रहा है कि दोस्तों जो है मध्य प्रदेश में कई जगहों पर गुलाबी ठंडक की बजाय ठिठुरन बनी हुई थी। न्यूनतम व अधिकतम तापमान में काफी ज्यादा जगहों पर उतार चढ़ाव था और खास करके बताया जा रहा है कि कई जगहों पर ठंड भी थी। राजधानी भोपाल में दोस्तों सुबह से ही बादल छाए, इसके साथ ही जबलपुर, शहडोल, रीवा संभाग के जिलों में कहीं कहीं पर गरज चमक के साथ रिमझिम बारिश होने की संभावना है। मौसम विभाग के मुताबिक छतरपुर, सागर, दमोह, जबलपुर, सिवनी, विदिशा और साथ में दोस्तों छिंदवाड़ा में और बालाघाट में, नरसिंहपुर में कई जिलों में जो है भारी से भारी मौसम में बदलाव और कई जगहों पर उतार चढ़ाव के साथ तापमान के उतार चढ़ाव के साथ बारिश की आशंका भी जताई जा रही है। वही दोस्तों एक एक जिले की बात की जाए तो बताया जा रहा है कि आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान खंडवा, देवास और राजगढ़ में अगले तीन से चार दिनों के दौरान बारिश से भारी बादलों की आवाजाही रहेगी। कई जगहों पर ठंड का असर रहेगा। वही शाजापुर की बात की जाए तो शाजापुर में भी दोस्तों भारी मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान। और मौसम विभाग की माने तो शाजापुर में अगले दो से तीन दिनों के दौरान बादलों की आवाजाही जो है काफी अधिक रहेगी और तापमान में थोड़ी बहुत गिरावट जो है काफी अधिक जगहों पर देखने को मिल सकती है। आपके यहाँ पर दोस्तों अभी मौसम कैसा है, बारिश हो रही है या फिर अभी भी जो है तापमान में उतार चढ़ाव हमें कमेंट करके जरूर बताएगा। वही दोस्तों शाजापुर के साथ सीहोर की बात की जाए तो चार दिन बादलों की आवाजाही है और अट्ठाईस उनतीस के करीब अधिकतम तापमान रहेगा और रात के समय पंद्रह और सोलह के करीब तापमान जाने की संभावना है। वही दोस्तों रायसेन, छिंदवाड़ा, इंदौर, भोपाल, कटनी, मंदसौर, दतिया, ग्वालियर, भिंड और छतरपुर में भी काफी ठंड का प्रकोप देखने को मिल सकता है। तो यह था दोस्तों मध्य प्रदेश का मौसमी सिस्टम। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताना। तो वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।